देश की गिरती अर्थव्यवस्था को लेकर मोदी सरकार चिंतित नजर आ रही है। हालांकि मंदी से निपटने के लिए सरकार ने कई अहम कदम उठाए हैं, लेकिन उनका असर नहीं दिखाई दे रहा है। इसी बीच वैश्विक rating agency मूडीज investor service का कहना है कि भारत में कमजोर घरेलू खपत से विकास दर में गिरावट आएगी। इसका कई क्षेत्रों को दिए गए कर्ज की गुणवत्ता पर असर पड़ेगा। मूडीज ने मार्च 2020 में समाप्त हो रहे वित्त वर्ष के लिए सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान पाँच दशमलव आठ फीसदी से घटाकर चार दशमलव नौ फीसदी कर दिया है। रेटिंग एजेंसी ने एक रिपोर्ट में कहा कि ग्रामीण इलाकों में वित्तीय समस्या खड़ा होना, रोजगार सृजन में कमी और नकदी जैसे संकटों से विकास दर में गिरावट आएगी। मूडीज के सहायक उपाध्यक्ष एवं विश्लेषक देबराह तान ने कहा कि निवेश आधारित सुस्ती अब तक फैली हुई खपत में कमी वाली अर्थव्यवस्था बन गई। इसमें कृषि क्षेत्र में बिगड़े हालात, बेरोजगारी और मांग में कमी के कारण ये स्थिति निर्मित हो रही है। रिपोर्ट के मुताबिक घरेलू खपत भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि की रीढ़ रही है। 2018-19 में जीडीपी में इस क्षेत्र की सत्तावन फीसदी हिस्सेदारी रही है। दूसरी तिमाही जुलाई सितंबर 2019 के दौरान भारत की आर्थिक विकास दर घटकर महज चार दशमलव पाँच फीसदी रह गई, जो लगभग साढ़े छह साल का निचला स्तर है। ये लगातार छठी तिमाही है जब जीडीपी में सुस्ती दर्ज की गई है। गौरतलब है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने भी जीडीपी का अनुमान घटाया है। रिजर्व बैंक के मुताबिक साल 2019-20 के दौरान जीडीपी में और गिरावट आएगी और ये छह दशमलव एक फीसदी से गिरकर पाँच फीसदी पर आ सकती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.